जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं बिल्कुल स्वस्थ होंगे। तो पिछले वीडियो में आपने पढ़ा आयनिक बॉन्ड, आयनिक कंपाउंड की विशेषताएं। तो इस सेशन में क्या पढ़ने वाले हैं? जी हाँ, जो आप चैनल के थ्रू देख रहे हैं, इसके बोर्ड पर क्या लिखा हुआ है? Covalent Bond. इसके अलावा इसके Types और Covalent Compound की क्या विशेषताएं हैं, तो पढ़ने वाले हैं इस तीन टॉपिक को। तो आइए स्टार्ट किया जाए। मैं डीएनए का यन, और जिस चैनल के थ्रू आप मुझसे मिलते हैं उसका नाम तो आप बहुत पहले से जानते हैं, क्या है? Mystery in chemistry. तो स्टार्ट करते हैं, what do you mean by covalent bond. तो आइए समझते हैं। देखिए, इसमें वर्ड से ही पता चलता है, लेकिन आपको वर्ड में जो ये दो टर्म है, को, को का मतलब होता है साथ, क्या होता है? साथ। और वैलेंट मतलब क्या होता है? आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन, यानी आउटर मोस्ट सेल जो सबसे बाहर वाला सेल है या ऑर्बिट है, उसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है उसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन, और उसके टेंडेंसी को जो बॉन्ड बनाता है उसे बोलते हैं वैलेंसी, यानी वैलेंस बॉन्ड कौन बनाएँगे? वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन बनाएँगे। तो इसमें देखिए क्या है, कोवैलेंट यानी बाहर वाला सेल क्या कराता है? बॉन्ड बनाता है। कैसे बनाता है? साथ देकर बनाता है, इसलिए बोलते हैं Covalent Bond. ठीक है, ये तो शब्द का मतलब हो गया। तो चलिए, तो क्या होता है, मैंने कहा कि जो एटम स्टेबिलिटी गेन करना चाहते हैं या दो तरीके से बॉन्ड बनाते हैं। फिर से सुनिए, कोई भी एटम स्टेबिलिटी गेन करने के लिए बॉन्ड बनाता है, या इलेक्ट्रॉन लॉस करता है, या गेन करता है, या शेयर करता है। तो आपने लॉस और गेन वाले में समझ लिया है क्या आयनिक बॉन्ड बनता है। आज शेयर करके जो बॉन्ड बनाते हैं, यानी वो एटम जो इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग से बॉन्ड बनाते हैं उसे बोलते हैं Covalent Bond. वो एटम सेम तरह के हो सकते हैं, सेम टाइप के एटम हो सकते हैं, या डिफरेंट टाइप के एटम हो सकते हैं। जैसे एच एच शेयरिंग किए एच टू बनाए तो सेम टाइप के हैं, एच और C L, H C L बनाए हैं तो वो अनलाइक एटम है। तो सेम टाइप या डिफरेंट टाइप के एटम इक्वल शेयरिंग के, इक्वल शेयरिंग करके, यानी इलेक्ट-, इलेक्ट्रॉन के इक्वल शेयरिंग से जो बॉन्ड बनाते हैं उसे बोलते हैं Covalent Bond. ठीक है, तो उसको हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, क्या बोलेंगे? The bond, the bond formed, formed by equal, equal sharing, equal sharing of electrons, electrons between, between like or unlike atom. ठीक है, अनलाइक एटम्स।
ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? Covalent bond, called covalent bond. Clear है? ये डेफिनेशन बहुत सिंपल। तो आप देख रहे हैं क्या, the bond form by equal sharing of electrons between like और unlike atoms called covalent bond. अच्छा, Covalent Bond हो या आयनिक बॉन्ड, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ क्यों बनते हैं, स्टेबिलिटी गेन करने के लिए बनते हैं, यानी स्टेबल होने के लिए। तो स्टेबल चाहे लॉस करके बने, चाहे गेन करके हो, चाहे शेयर करके। तो यहाँ पर हम शेयरिंग वाला बॉन्ड बोल रहे हैं, ठीक है। तो अब इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। चलिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में हम समझ जाएं कि पहले शेयरिंग कैसे होता है और इक्वल कैसे, क्या मतलब है। तो जैसे एग्जाम्पल में हम बात कर लें, यहाँ पर हाइड्रोजन एक एटम जिसके आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, एक इलेक्ट्रॉन। और क्लोरीन इसके आउटर मोस्ट सेल यानी वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है। तो ये क्या होना चाहेगा, ये हीलियम के जैसा होने दो इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहिए आउटर मोस्ट में, और ये कितना गेन करना चाहे, एक, और ये कितना कर-, गेन करना चाहेगा, एक, ये भी गेन करना चाहेगा। तो दोनों को एक एक की कमी है, ये आठ होना चाहेगा, किसकी तरह, ऑर्गन के जैसा। ये किसकी तरह होना है, नियॉन सॉरी हीलियम के जैसा। ये हीलियम के जैसा होना चाहेगा, ये आर्गन के जैसा होना चाहेगा। तो दोनों को एक एक की इलेक्ट्रॉनिक कमी है, ना ये लॉस करना चाहता है ना ये लॉस करना चाहता है, ठीक है। तो क्या करें, दोनों आ जाए साथ में शेयर कर लें। को मतलब मैंने बताया साथ, किसके साथ, किसके थ्रू साथ देंगे, इलेक्ट्रॉन के थ्रू। तो देखिए कैसे साथ देते हैं। तो ये कहा कि तुम मुझे अपना दे दो, तो हाइड्रोजन कहा ठीक है भैया ले लो। तो इसकी, इसने कितना हो गया, सात पहले था, एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया, टोटल कितना हो गया, आठ। अच्छा, कहा कि इसका ऑक्टेट हो गया, कहा कि अच्छा कुछ समय के लिए अपना इलेक्ट्रॉन मुझे दो, मेरा भी आठ हो, दो हो जाए। कहा ठीक है, कुछ दूर तुम्हारे लिए हम अपना इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं इधर तुम्हारे साइड में। तो एक पहले था, एक और हो गया, इसका कितना हो गया, दो हो गया, तो इसका टू हो गया, इसका एट हो गया, दोनों स्टेबल हो गए। तो इनके बीच कौन सा बॉन्ड बनेगा, इक्वल शेयरिंग से, इसको हम जैसे दिखाएं तो जो शेयरिंग हुआ है उसको हम हाइफन से डिनोट करते हैं ऐसे, ठीक है। इधर एक इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन, तो ये जो बचे हुए, जो शेयरिंग नहीं हुए उसको ऐसे दिखा सकते हैं या नहीं भी दिखाएंगे तो चलेगा। तो हम इसको कैसे दिखाते हैं, ऐसे एच सी एल, ये हाइफन Covalent Bond का सिंबल है। Covalent Bond का सिंबल एक हाइफन लगा के दिखाया जाता है। जैसे ये डायरेक्शन कि दो बिट, दो एटम के बीच जो बॉन्ड बना है उसको इस तरह से, तो ये Covalent Bond का सिंबल है। अब एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हुआ है तो ये सिंगल दिखाएंगे, दो दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता यानी each atom shared two electron form double bond that is two hyphen. तो अभी हम सिंगल पढ़े हैं तो ये एच सी एल है, ठीक है, ये एच सी एल आपका बना, कैसे बना? Covalent Bond के थ्रू बना, तो ये कंपाउंड कैसा होगा? Covalent Compound होगा। क्लियर है? चलिए, तो अब हम एक एक इलेक्ट्रॉन के शेयर से सिंगल बॉन्ड पढ़े तो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड भी समझे, यानी हम Types of Covalent Bond की बात कर लें, किस आधार पर, किस बेसिस पर? On the basis of number of shared electron by each atom. एक एटम कितना इलेक्ट्रॉन शेयर्ड कर रहा है उसके आधार पर Covalent Bond तीन टाइप के होते हैं। पहला सिंगल, दूसरा डबल, तीसरा ट्रिपल। यानी एक इलेक्ट्रॉन, सॉरी एक एटम तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, ट्रिपल दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, डबल एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, सिंगल। जैसे दोनों मिलकर दो इलेक्ट्रॉन शेयर किए, लेकिन कहीं आपको मैं क्या बता रहा हूं, पर एटम यानी एक एटम कितना शेयर कर रहा है, एक तो सिंगल, दो डबल, तीन ट्रिपल। तो देखते हैं डबल देखते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं डबल Covalent Bond कैसे बनते हैं। Types ऑफ बॉन्ड में हम पढ़ लें, Types of Covalent Bond, Types of Covalent Bonds. तो पहला क्या होगा? सिंगल Covalent Bond, जो आप अभी एच सी एल और के बीच देखें, सिंगल Covalent Bond. दूसरा double Covalent Bond, double Covalent Bond. Third है triple Covalent Bond, triple Covalent Bond. C B मतलब Covalent Bond मैं यहाँ डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या होता है सिंगल, मैं आपको एक बार और दिखा दूं। सिंगल में जैसे क्लोरीन, ठीक है, और यहाँ पर दूसरा क्लोरीन। देखिए मैंने एच और सी एल दो डिफरेंट टाइप के एटम थे, यहाँ पर मैं सेम टाइप के एटम ले रहा हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ इसके आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है, सेवन, सेवन है, और इसके आउटर मोस्ट में भी सेवन है। दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत, दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत। तो क्या किया जाए, क्या किया जाए, चलिए साझा कर लेते हैं, शेयरिंग कर लेते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग, कितने इलेक्ट्रॉन की कमी है, एक एक, तो ये इसको संपर्क में दे दिया, इसका पूरा हो गया आठ। ये कहा कि तो ठीक है, तो मेरा तो अपना दिए हो तो मेरा भी ले सकते हो, तो ये इसका भी आठ हो गया। तो दोनों क्या हो गए, एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किए हैं, तो ये इनके बीच कैसा बॉन्ड बनेगा, सिंगल। और इसको शॉर्टकट लिखेंगे तो क्या लिखते हैं, सी एल टू। तो ये कैसा हुआ, Covalent Bond. कैसा Covalent Bond, single Covalent Bond, ठीक है। ये लाइक एटम के बीच हुआ कि अनलाइक, अनलाइक, क्योंकि सॉरी लाइक एटम, क्योंकि दोनों एटम कैसे हैं, सेम तरह के, ठीक। चलिए अब डबल की कोवेलेंट की बात कर लेते हैं। पढ़ते हैं डबल बॉन्ड। डबल बॉन्ड कैसे बनता है, देखिए एग्जाम्पल के रूप में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड होता है। देखिए ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, आपको याद होगा सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो ये छः इलेक्ट्रॉन में चार इधर ही दिखा दिया, दो इधर दिखा दे रहे हैं, ठीक है। और इसका भी छः इलेक्ट्रॉन है, इसको क्रॉस से दिखा दे रहे हैं, ठीक है, ताकि पहचान के लिए दोनों में डिफरेंस समझ में आए, ठीक। ये पहला ऑक्सीजन, दूसरा ऑक्सीजन, इसको इसके आउटर मोस्ट में छः है, दो इलेक्ट्रॉन जरूरत होगा ताकि ये आठ हो जाए, यानी ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इसको कितने की जरूरत है, दो इलेक्ट्रॉन की। उसी तरह से इसके आउटर मोस्ट में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, जरूरत कितनी है, दो की, ताकि कितना हो जाए, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। यानी ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दोनों ऑक्सीजन को दो दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। तो क्या करेंगे, फिर से शेयरिंग, क्या भैया साथ आ जाए, साथ आएंगे तो को को वैलेंस वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन साथ आएंगे। तो देखिए कैसे साथ देते हैं एक दूसरे को। तो ये क्या किया, ये ऑक्सीजन को कमी को पूरा करने के लिए ये ऑक्सीजन ने क्या किया, दूसरा वाला ऑक्सीजन ने इसको इलेक्ट्रॉन दो दे दिया, तो इसका छः पहले था और दो मिल गया, टोटल हो गया आठ। अब देखिए इसका तो इधर केवल दिया नहीं, शेयर किया, इसके दोनों के न्यूक्लियस के बीच में आ जाते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब क्या किया, इसका पूरा होने के लिए क्या होगा, ये जो शेयर किया था, दो इलेक्ट्रॉन लिया था, वो अपना इलेक्ट्रॉन दो इसको देगा और ये हो जाएगा, ये देखिए ये हो गया इसका, तो ये छः था, दो इलेक्ट्रॉन लिया, टोटल हो गया इसका आठ। दोनों अपना ऑक्टेट क्या कर लिए, कंप्लीट कर लिए। तो कैसे क्या क्या है, दो इलेक्ट्रॉन का शेयर किए हैं, दो इलेक्ट्रॉन के लिए क्या बनाएंगे, डबल बॉन्ड। देखिए दोनों तरफ इक्वल शेयरिंग होता है, इसलिए आप क्या करेंगे, डबल बॉन्ड। ध्यान रखिए कि एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखिए दो दो इलेक्ट्रॉन का है, तो दो दो डबल बॉन्ड बना देंगे। तो इसी को हटा के हम क्या दिखा देते हैं ये, और इसी का मॉलिक्यूलर फॉर्म लिखेंगे तो दो ऑक्सीजन को हम ऐसे लिखेंगे ओ टू, ठीक है, ओ टू। तो ये हो गया डबल बॉन्ड। चलिए अब एक ट्रिपल बॉन्ड का एग्जांपल ले लेते हैं। ट्रिपल बॉन्ड कैसे बनते हैं, ठीक है। तो ट्रिपल बॉन्ड में नाइट्रोजन के एग्जांपल the best example होगा, ठीक है। चलिए तो नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं आपको याद होगा, तो जल्दी से बताइए, पाँच होते हैं। ये पहला नाइट्रोजन, दूसरा नाइट्रोजन इसको हम डॉट से दिखा रहे हैं, इसको क्रॉस से दिखाया था, ठीक है। इसके आउटर मोस्ट में फाइव इलेक्ट्रॉन, कितना होगा कि आठ हो जाए, तीन चाहिए। इसके आउटर मोस्ट में फाइव इलेक्ट्रॉन कितना चाहिए, थ्री इलेक्ट्रॉन, क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। तो आठ हर हाल में ये करना चाह रहे हैं, यानी ध्यान रखिए सेकेंड पीरियड के elements lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और नि, जो नियॉन है वो नोबल गैस है। तो लिथियम बेरिलियम को छोड़कर, बोरान को छोड़कर carbon, nitrogen, oxygen, fluorine generally octet पूरा करना चाहते हैं और करते भी हैं, कुछ को छोड़कर, कुछ एक्सेप्शन होगा नाइट्रोजन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कैसे पूरा करेंगे, यहाँ पर इसके आउटर मोस्ट में पाँच, तो ये कितना चाहिए, तीन, तो ये क्या किया, ये दूसरे वाले नाइट्रोजन से तीन इलेक्ट्रॉन ले लिया और पाँच से कितना, तीन लेकर कितना हो गया, आठ हो गया। अब इसको पूरा करना है तो क्या करेगा, ये वाला इसको शेयर करके अपना इसको पूरा करवाएगा। तो ये पाँच था, तीन लिया, आठ हो गया, दोनों ऑक्टेट पूरा। कितने इलेक्ट्रॉन, एक एटम कितना इलेक्ट्रॉन शेयर किया, थ्री इलेक्ट्रॉन, तो थ्री बॉन्ड बनाएंगे और इसी को हम मॉलिक्यूलर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, एन टू, ठीक है।
ये इलेक्ट्रॉन डॉट सिंबल, ये आप बॉन्ड को दिखाए हैं, ये उसका मॉलिक्यूलर फॉर्म लिखे हैं। तो आप समझ गए होंगे कि सिंगल बॉन्ड में एक इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं ईच एटम, डबल बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं ईच एटम, और ट्रिपल बॉन्ड में थ्री थ्री इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं ईच एटम। ठीक है, चाहे हेट्रो हो या होमो, होमो मतलब सेम टाइप के एटम होंगे या हेट्रो एटम होंगे, डिफरेंट टाइप के एटम होंगे। ठीक है, चलिए अब ये तीन टाइप के आपने क्या पढ़ लिया, Covalent Bond के Types किस आधार पर पढ़ लिया कि कितने इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है एक सिंगल एटम। ओके, अब Covalent Bond से क्या बनते हैं, Covalent Compound. तो Covalent Compound की क्या कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज है उसको पढ़ते हैं। तो आइए प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं किसका, कोवेलेंट कंपाउंड्स के विशेषताएं। देखते हैं कि Covalent Compound की क्या विशेषता होती है। तो आपको पूछेंगे कि सर Covalent Compound क्या होता है, तो आप आयनिक कंपाउंड के लिए क्या पढ़े थे कि जिस कंपाउंड में आयनिक बॉन्ड होता है उसे आयनिक कंपाउंड कहते हैं। उसी तरह से जिस कंपाउंड, जो कंपाउंड Covalent Bond के थ्रू बनते हैं उसे क्या बोलते हैं, Covalent Compound बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए उनकी विशेषताएं के बारे में पढ़ लेते हैं। तो आपने आयनिक कंपाउंड के बारे में पढ़ा है कि वो रूम टेम्परेचर पर किस स्टेट में पाए जाते हैं, जनरली सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं। लेकिन Covalent Compound रूम टेम्परेचर पर यानी 25 डिग्री सेल्सियस पर सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों ही फेज में मिलते हैं। ठीक है, तो these compounds may be solids, liquids और गैसेस। एग्जाम्पल के तौर पर आपका जो सॉलिड में glucose C six H twelve O six या शुगर, यूरिया, ये सब क्या है, Covalent Compound सॉलिड स्टेट में होते हैं। लिक्विड में आपका केरोसिन हो गया, पेट्रोल हो गया, बेंजीन हो गया, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये सब क्या है, लिक्विड स्टेट पाए जाते हैं। ठीक है, बेंजीन, ठीक है, ये क्या है, लिक्विड स्टेट पाए जाते हैं। सभी ऑयल हो गए, केरोसिन, पेट्रोल, ये सब कोवेलेंट कंपाउंड्स हैं, तो लिक्विड स्टेट पाए जाते हैं। और गैसियस स्टेट में जैसे मीथेन हो गया, एलपीजी हो गया, ब्यूटेन हो गया, ये सब क्या है, गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं, कोवेलेंट कंपाउंड है। Methane, butane, C S, C H four, C, C four H ten, butane, ये सब क्या है, ये सब गैसियस स्टेट पाए जाते हैं, जबकि ये हैं क्या, कोवेलेंट कंपाउंड है। तो ये रूम टेम्परेचर पर तीनों ही फेज में मिलते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, कुछ भी हो सकते हैं। दूसरा, low melting and boiling point. तो आपने पढ़ा कि आयनिक कंपाउंड क्या होते हैं, उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। किसकी तुलना में हम कहें ज़्यादा, Covalent Compound की तुलना में। क्यों ज़्यादा? क्योंकि उसमें बोलते हैं कि strong electrostatic force of attraction होता है। लेकिन यहाँ पर बोलेंगे कि मेल्टिंग पॉइंट कम क्यों होता है, तो बोलेंगे कि वीक वैन डर वाल्स फोर्स होता है। जैसे आप ग्लूकोज को या चीनी को या किसी और को, यूरिया को आप पिघलाएंगे तो वो आयनिक कंपाउंड की तुलना में इनका मेल्टिंग पॉइंट कम होगा।
क्या कारण है? क्योंकि वहाँ आयनिक कंपाउंड में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, जबकि कोवेलेंट कंपाउंड के बीच वीक वांडरवाल्स फोर्स होता है, इसलिए इनके melting point generally ionic compound की तुलना में कम होते हैं। उस तरह से बॉइलिंग पॉइंट भी कम होता है, वांडर वो ही बोलेंगे वीक वांडरवाल्स फोर्स कम होने का इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट, जो आप आयनिक कंपाउंड पढ़े थे, आयनिक कंपाउंड मोल्टेन कंडीशन या एक्वस कंडीशन में इलेक्ट्रिसिटी क्या होते थे, कंडक्टर होते हैं। जबकि कोवेलेंट कंपाउंड जैसे आपका वाटर क्या है, कोवेलेंट कंपाउंड है, तो क्या इलेक्ट्रिसिटी का ये क्या है, कंडक्टर है कि इंसुलेटर है? तो प्योर वाटर की बात कर रहे हैं, प्योर वाटर इलेक्ट्रिसिटी का बैड कंडक्टर या इंसुलेटर कह सकते हैं, इंसुलेटर कहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें फ्री आयन नहीं होते हैं। तो इस तरह से हम क्या बोलेंगे, इंसुलेटर होते हैं या पुअर कंडक्टर होते हैं, किसके, इलेक्ट्रिसिटी के, ठीक है। कोवेलेंट कंपाउंड क्या होते हैं, इंसुलेटर और पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। पानी हो या आपका, आ, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो, बेंजीन हो, ये सब पुअर कंडक्टर या ना इंसुलेटर होते हैं, ठीक है। अगला है soluble in non polar solvent. Generally, ये जनरली यहाँ वर्ड लगा दीजिए, generally, generally soluble in non polar solvent such as benzene, carbon tetrachloride, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड एक्सेट्रा। लेकिन कुछ कोवेलेंट कंपाउंड पोलर सॉल्वेंट में जैसे पानी में भी सॉल्युबल होते हैं, जैसे चीनी, ग्लूकोज, यूरिया, ये सब क्या है, कोवेलेंट कंपाउंड है, ये पोलर सॉल्वेंट यानी पानी में सॉल्युबल है। लेकिन जैसे आपका केरोसिन हो गया, ईथर हो गया, ये सब किस में घुलेंगे, बेंजीन में हो, बेंजीन में घुलेगा, ठीक है। यानी जनरली जो कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं वो किस में घुलेंगे, नॉन पोलर सॉल्वेंट। और नॉन पोलर सॉल्वेंट में एग्जांपल मैं क्या बता रहा हूँ, बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ईथर, ठीक है, ये सब में क्या होंगे, सॉल्युबल होंगे। आइए अब ये हो गए इसके प्रॉपर्टीज़ की बात। तो ये था आपका आज का सेशन। ये वीडियो आपको कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो आप अपने मित्रों के साथ शेयर कर सकते हैं। यदि आप और वीडियो चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्रा-, सब्सक्राइब कर लेंगे तो जो मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसका लाभ उठा सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।